हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम PIDILITE इंडस्ट्री को टेक्निकल एनालिसिस करने वाले हैं। तो हम आ चुके हैं हमारे एंजल वन के प्लेटफॉर्म के ऊपर और एंजल वन ने अपने ऑप्शन ट्रेडर के लिए एक बहुत ही शानदार फीचर लेके आया है जिसका नाम है इंस्टा ट्रेड। अब देखिए नीचे डिस्कवर का ऑप्शन पे चलते हैं, एक पेज ओपन होगा जिसका नाम है इंस्टा ट्रेड ट्रेड नाउ। तो ट्रेड नाउ के ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा, आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसी पेज पे आपको सारी चीज़ें मिलेगी, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। ये देखिए इंस्टा ट्रेड नाम लिखा है, निफ्टी यहाँ पर, बैंक निफ्टी यहाँ पर, वॉच लिस्ट आपको यहाँ से मिल जाएगा, ऑर्डर आपको यहाँ से मिल जाएगा, प्रॉफिट लॉस आप यहाँ से देख लो, अपना जो टाइम है यहाँ से लगा लो, साथ में कैंडल यहाँ से लगा लो, इंडिकेटर यहाँ से लगा लो, एनालिसिस यहाँ से कर लो, फिर कॉल यहाँ से ले लो, पुट यहाँ से ले लो और ऑप्शन चेन यहाँ से देख लो। सारी चीज़ें आपको यहीं पर देखने को मिल रही है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारा स्टॉक है PIDILITE। अब देखिए सर्च बॉक्स दिया है, सर्च बॉक्स पे चलते हैं, PIDILITE का जो स्टॉक है उसको सर्च करते हैं, सबसे ऊपर आ चुका है PIDILITE इंडस्ट्री, ठीक है। अब देखिए कैश में, फ्यूचर में और ऑप्शन में दिखेगा। तो PIDILITE इंडस्ट्री को दोस्तों पहले कैश में एनालिसिस करेंगे, फिर फ्यूचर में एनालिसिस करेंगे। तो ये कैश का दोस्तों यहाँ पर चार्ट ओपन हो चुका है, वो भी यहीं पर ओपन हुआ। इंडिकेटर आपको दिख रहा है, इंडिकेटर पर क्लिक किया, किसी भी इंडिकेटर को लगाना है सर्च कर लो यहाँ से। अब हमारा है ब्लूमबर्ग बैंड, इस पर मैंने क्लिक किया, डन का आएगा, ठीक है। उसके साथ ही दोस्तों अब चार्ट को हम बढ़िया तरीके से सेट कर लेते हैं। अब चार्ट को सेट करने के साथ ही अब यहाँ पर हमें पते च-, पता चलेगा कि कौन-कौन से हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। तो एक लेवल हमें ये देखने को मिल रहा है, जैसे कि देखिए सपोर्ट का लेवल है, ठीक है। सपोर्ट के बाद 2530 का लेवल, ये 2510 का, ठीक है। फिर ये दोस्तों हमें देखने को मिल रहा है 2550 का, और उसके बाद अब हो जाएगा 2570 का लेवल। तो ये चारों जो लेवल है दोस्तों PIDILITE इंडस्ट्री के बहुत ही शानदार हमें देखने को मिल रहे हैं। तो जरूर है दोस्तों आप आ, अब हम इसे फ्यूचर में देखते हैं। तो देखिए ये देखने को मिल रहा है सर्च बॉक्स, यहाँ पर चलते हैं, PIDILITE इंडस्ट्री क्लिक करते हैं, फ्यूचर का देखिएगा, ठीक है, 25 जनवरी 2023 वाला, इस पर क्लिक करते हैं। फ्यूचर का चार्ट भी यहीं पर ओपन होगा, इंडिकेटर भी लगा हुआ है, ठीक है। अब चार्ट को बढ़िया तरीके से एनालिसिस करते हैं। तो फ्यूचर में क्या लेवल दिख रहा है, फ्यूचर में देखने को मिल रहा है दोस्तों, यहाँ पर देखिए प-, 2520 का लेवल, ये वाला लेवल है 2540 का लेवल, ये लेवल है 2560 का, और यहाँ पर होगा 2580 का लेवल, ठीक है। ये PIDILITE इंडस्ट्री के लेवल हमें देखने को मिल रहे हैं बढ़िया तरीके से, ठीक है। अब हमको चलना है दोस्तों पोजीशन बनाने। हमने लेवल नोट कर लिए, लेवल देख लिए, एनालिसिस कर लिए, और जो लेवल बताया वो एजुकेशन के पर्पज से बताएं दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन चेन दिया है, ऑप्शन चेन ओपन हुआ, इधर का साइड आपको दिखेगा पुट, ये स्ट्राइक प्राइस है, ये कॉल है, यहाँ से एक्सपायरी दिख जाएगी। अब 2550 का जो कॉल है लगभग पचपन रुपये का आ रहा है, पचपन रुपये पे क्लिक करूंगा, 2550 का कॉल भी यहीं पर ओपन होगा। वो कॉल को भी एनालिसिस कर लिया, अब बाय करना है, बाय का ऑप्शन दिया है।
ढाई सौ का एक लॉट है, एक डाल दूंगा तेरह हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे का आ रहा है। बाय पे क्लिक करूंगा, कंफर्म का आएगा, कंफर्म पे जैसे क्लिक करूंगा दोस्तों आपके सामने एक ग्रीन पॉपअप आएगा, आप उसको जैसे हटाओगे आपका प्रॉफिट लॉस है यहाँ पर दिखने लगेगा। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, सारी चीज़ें आपको यहीं पर मिल रही है दोस्तों, ठीक है। एक जगह जाना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर जाके DEMAT ACCOUNT ओपन करना है और इस इंस्टा ट्रेड के फीचर को फटाफट से यूज़ करना चालू करना है। जितना दोस्तों समय बचाओगे उतना आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।